अस्सलाम वालेकुम kkreation पर आज हम ये सेज स्टिच बनाएंगे। ये देखिए कितनी खूबसूरत लगती है। जब ये बन जाती है तो ये देखें आप यहाँ पे ये इस तरह से जाता है, ये एक लाइन इस तरह की होती है और जब दूसरी लाइन होती है तो यूँ लाइन आती है। मैंने इसलिए दो शेड में करा है तो शायद मैं भी आपको ज़्यादा अच्छी तरह से नज़र आए। देखें ये यूँ जा रही है और दूसरी वाली लाइन यूँ जा रही है। बहुत खूबसूरत लग रहा है, लगता है ये। इसकी ब्लैंकेट तो बहुत ही अच्छी लगती है, स्पेशल बेबी ब्लैंकेट। चलिए मैं आपको बताती हूँ ये कैसे करते हैं। ये मल्टीप्लाई बाय थ्री हैं, जितने भी आपको स्टिचेस लेने हैं मल्टीप्लाई बाय थ्री पे लें, ठीक है। इस वक्त मैंने सैंपल के तौर पे फिफ्टीन स्टिच लिए हैं, पंद्रह स्टिचेस लिए हैं मैंने इस वक्त, मल्टीप्लाई बाय थ्री, ठीक है। अब इसमें हम क्या करेंगे, सेकंड चेन, सेकंड चेन जो हमारा इसमें है, ये देखिए ये पहला है और ये सेकंड है। सेकंड चेन में हम हाफ डबल क्रोशिया करेंगे, फिर इसी ही में हम डबल क्रोशिया करेंगे। तो जो पहली हमने चेन को छोड़ी वो उसकी सब्स्टिट्यूट है सिंगल क्रोशिया की। फिर इसके बाद हम दो चेन को छोड़ देंगे, स्किप करेंगे, एक और ये एक दो, फिर तीसरे वाले में हम सिंगल क्रोशिया करेंगे। इसी ही चेन के स्पेस में हम हाफ डबल क्रोशिया करेंगे और इसी में ही डबल क्रोशिया। तो हमको इस तरह से सीक्वेंस जाना है, सिंगल, हाफ एंड डबल, एक ही स्पेस में। ये देखें इस तरह से लगता है। इस तरह से हम पूरी लाइन करेंगे फिनिश। एक और एक दो चेन छोड़ेंगे हम और तीसरी में सिंगल क्रोशिया।
ये देखें हमारी लाइन फिनिश हो गई। आखिर में एक ही चेन रहती है, इस आखिरी चेन में हम एक सिंगल क्रोशिया करेंगे। चेन वन करके हम काम को टर्न करेंगे राइट टू लेफ़्ट। अब ये जो चेन वन की वो हमारा है सिंगल क्रोशिया, समझो हमने ये कर लिया सिंगल क्रोशिया। अब ये जो ये जो स्पेस थी ना हमने पिछले एंड में जो करी थी सिंगल क्रोशिया, इसमें हम हाफ डबल क्रोशिया करेंगे। जब भी हमारी लाइन शुरू होगी पहले हाफ डबल क्रोशिया होगा और उसी में ही डबल क्रोशिया होगा और एंड में हमेशा हमारा एक सिंगल क्रोशिया होगा। अब इसमें हम इन दो को छोड़ेंगे, ये देखें ये दो चेन छोड़ेंगे, एक और ये एक दो। और अगर देखने के लिए जाएं तो ये हमारा नीचे वाली लाइन का सिंगल क्रोशिया था, ये समझो इसमें हमारा आएगा। इसमें हम आएंगे सिंगल क्रोशिया करेंगे, इसी में ही हाफ करेंगे और इसी में ही डबल करेंगे। देखें फिर हम दो को छोड़ेंगे, ये देखें हमारी दो चेन है, एक और एक ये दो और ये तीसरी ये वाली, वही नीचे वाला आया हमारा सिंगल क्रोशिया। ये देखें इतना खूबसूरत लगता है। ये वाली लाइन यूँ जा रही है और नीचे वाली लाइन यूँ हमारी जा रही थी। अभी हमारा आखिरी आया, ये देखें आखिर में ये दो चेन हैं और इस यहाँ पर हमारे को ज़रा ध्यान देना है, या तो आप इसी में ही चले जाएं सेकंड वाले में और सिंगल क्रोशिया कर सकते हैं, और या फिर इस चेन में करें। मगर इसमें करते हैं तो बहुत आसानी रहती है, इसलिए कि ये ऊपर नज़र भी आ जाता है और हम आसानी से कर सकते हैं और इसका कोई मसला नहीं है। फिर चेन वन करें और काम को टर्न करें। तो ये जो हमने यहाँ पे सिंगल क्रोशिया किया, ये समझो इस लाइन का जो हमने नई वाली लाइन यहाँ शुरू करेंगे इसका सिंगल क्रोशिया हो गया। अब इस पहले ही में हम हाफ करेंगे और इसी में ही डबल करेंगे। बिगिनिंग हमेशा ऐसी ही होगी। ये दो हैं, एक और ये दो, ये तीसरी है और ये वही है नीचे का, नीचे वाली लाइन है, इसका सिंगल क्रोशिया है। इसमें हम पहले सिंगल करेंगे, हाफ, डबल। देखें इतना खूबसूरत लग रहा है। ये वाली लाइन का यूं जा रहा है और इसका यूं जा रहा है। जब ये पूरा बन जाता है तो बहुत ही खूबसूरत लगता है। शुक्रिया।